Hello friends, Vk24studyzone के daily current affairs lecture series में आप सभी लोग का एक बार फिर से स्वागत है। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो daily current affairs देखने के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं। रोज़ मॉर्निंग में चार बजे हम current affairs डिस्कस करते हैं, तो आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए हमारी daily current affairs सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। स्टार्ट करते हैं आज की current affairs कल के तीन क्वेश्चन के साथ। इन क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट करके बताने थे। मैंने पहला क्वेश्चन आपसे पूछा था कि हाल ही में किस स्थान से सबसे बड़े विमान ने पहली उड़ान भरी है। तो अभी हाल ही में कैलिफोर्निया में सबसे बड़े विमान का एक ट्रायल रन किया गया था और इस विमान ने जो मोजावे रेगिस्तान है उसके ऊपर जो है ये उड़ान भरी थी तेरह अप्रैल को। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए ये जो रेगिस्तान है ये कैलिफोर्निया में स्थित है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ई वाला था। देन क्वेश्चन नंबर सेकंड मैंने आपसे पूछा था कि हाल ही में भारतीय सेना ने किस तोप के पहले जत्थे को सेना में शामिल किया है। सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि धनुष तोप को सेना में शामिल किया गया है अभी हाल ही में। देन क्वेश्चन नंबर थर्ड मैंने आपसे पूछा था कि राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया जाता है। सिंपल सा था, पाँच अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया जाता है। अगर आप इसके बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो छः अप्रैल की current affairs में आपको ये क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएगा। ओके, चलिए अब शुरुआत करते हैं आज की current affairs. हमारा पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में नौसेना ने स्वदेश में निर्मित किस मिसाइल विध्वंसक पोत का जलावरण किया है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि इम्फाल। I N S Imphal का अभी जलावरण किया है भारतीय नौसेना ने। तो इसे आपको यहाँ से ध्यान होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि ये जो तो पोत है जिसका नाम है I N S Imphal, जो ये शिप है, इसको पानी में उतारा गया है और इसको मतलब सेना में भी शामिल नहीं किया गया, नौसेना में, इसको सिर्फ पानी में उतारा गया है। तो जब जो है जो कंप्लीट हो जाता है जो भी पोत, उसको जो है एक तरीके से पूरा जो प्रोसेस होता है उसके तहत पानी में उतारा जाता है, उसके बाद भी उसमें कुछ काम होना बाकी रहते हैं। ठीक है, तो आई थिंक 2021 में जो है इस पोत को सेना में शामिल किया जाएगा और ये भारत में जो है निर्मित है पूरा युद्धपोत। और जो इसका जो मेन जो उद्देश्य है या फिर कह सकते हैं जो विशेषता है वो ये है कि ये जो अन्य जो युद्धपोत हैं उनकी जो मिसाइलें हैं उनको नष्ट कर सकता है आसानी से। ठीक है, तो ये चीज़ आपको बताना चाहिए। तीस नॉट जो है इसकी स्पीड है और इसमें चार गैस टरबाइन लगे हैं। इस युद्धपोत को प्रोजेक्ट फिफ्टी फिफ्टीन बी के तहत बनाया गया है। तो ये इस प्रोजेक्ट के तहत जो है आ, कुछ युद्धपोत बनाए जाने हैं, जिसमें से कि ये तीसरा युद्धपोत है हमारा। इससे पहले दो युद्धपोत ऑलरेडी बन चुके हैं जो कि 2015 और 2016 में बने थे। तो आपको फिलहाल में इसका नाम याद रखना है, I N S Imphal. इसी के बारे में एग्जाम में पूछा जाएगा। ओके, चलिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि अगस्त 2019 में लॉन्च होने वाली पुस्तक क्विक चोटे के लेखक कौन हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी वाला, यानी कि सलमान रुश्दी इस पुस्तक के लेखक हैं, जिस पुस्तक का नाम है क्विक चोटे। तो एग्जाम में ये पूछा जाएगा तो आपको इस हिसाब से ध्यान होनी चाहिए। अगस्त 2019 में ये पुस्तक लॉन्च होने वाली है। एक ऐसी जो है ये ऐसा उपन्यास है जिसमें एक उम्रदराज सेल्समैन की कहानी है और उसको प्यार हो जाता है एक टीवी स्टार से और उसके बाद वो विदेश चला जाता है पैसा कमाने के लिए। तो उसी के ऊपर जो है इस उपन्यास को, इस पुस्तक को लिखा गया है। सलमान रुश्दी मिडनाइट चिल्ड्रन सहित तेरह उपन्यासों के लेखक हैं और मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए जो है इनको मैन बुकर प्राइज़ भी दिया गया था। ठीक है, तो यानी कि बहुत ही प्रतिष्ठित जो है लेखक हैं ये, तो आपने इनका नाम भी ज़रूर सुना होगा। तो इन्हीं की एक बुक आने वाली है अगस्त 2019 में, जिस बुक का नाम है क्विक चोटे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि हाल ही में किस देश में हुए आठ बम धमाकों के बाद पूरे देश में कर्फ्यू की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि श्रीलंका। श्रीलंका में अभी हाल ही में एक के बाद एक आठ बम धमाके हुए और यहाँ पर इसी के बाद जो है पूरे देश में कर्फ्यू लगा दिया गया है। ये हमले गिरजाघरों, होटलों और एक गेस्ट हाउस में हुए हैं और इस हमलों में 207 से अधिक लोगों की मौत हो गई है। मैं आपको बता दूं कि ये 207 मैंने जो है बीबीसी की तरफ से लिखा हुआ है, आ, क्योंकि अलग अलग न्यूज़पेपर में जो है ये आंकड़ा आपको अलग अलग देखने को मिल जाएगा, तो आपको इस हिसाब से ध्यान होनी चाहिए। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर तीन भारतीयों की भी जो है इसमें मौत हो गई है, जो यहाँ पर आठ बम धमाके हुए हैं। ठीक है, तो ये याद होना चाहिए आपको, जैसा मुंबई बम धमाका था उसी तरीके का एक धमाका है ये यहाँ पर, और यहाँ से हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन बने तो आपको ध्यान होना चाहिए कहाँ पर ये जो है बम धमाका किया गया। ओके, इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा कि निम्न में से कौन आईपीएल इतिहास में 500 चौके लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी वाला है, यानी कि शिखर धवन। अभी हाल ही में शिखर धवन ने आईपीएल में अपना जो 500 चौका लगाया था उसको पूरा किया, यानी कि फिलहाल में इसने इन्होंने जो है 502 चौके लगाए हैं। तो आपको बताना चाहिए कि सबसे ज़्यादा जो है या चौके लगाने वाले 500 चौके लगाने वाले जो है एकमात्र खिलाड़ी हैं अभी आईपीएल के इतिहास में, और इसके अलावा ये पहले बल्लेबाज भी हैं जिन्होंने कि आईपीएल में 500 चौके लगाए हैं। इससे पहले जो ये रिकॉर्ड था सबसे ज़्यादा चौके लगाने का रिकॉर्ड वो गौतम गंभीर के नाम था। गौतम गंभीर ने चार सौ बयानबे चौके आईपीएल में लगाए थे। ठीक है, तो अब तो गौतम गंभीर राजनीति में आ चुके हैं, तो आईपीएल खेल नहीं रहे हैं, फिलहाल में जो है खेल रहे हैं शिखर धवन। तो हो सकता है ये आगे एक के बाद एक कहीं रिकॉर्ड बनाते जाएं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा कि हाल ही में चुनाव आयोग ने देश में चुनावी मौसम के दौरान मतदाता उपस्थिति का रियल टाइम उपलब्ध कराने हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ई वाला है, यानी कि वोटर टर्न आउट नाम का एक ऐप लॉन्च किया है चुनाव आयोग ने। ये ऐप जो है आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। इस ऐप की मदद से आप जान पाएंगे कि कौन से इलाके में कितने वोटर हैं और कितने वो लोगों ने वोट डाले हैं, उसमें से कितनी महिलाएं हैं। इस तरीके का जो है इसमें फ़िल्टर दिया गया है कि आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि कितनी महिलाओं ने वोट डाला, कितने पुरुषों ने वोट डाला, ठीक है। तो आपको ये तो नहीं बताया जाएगा कि कौन से पार्टी को कितने वोट दिए गए, लेकिन ये बताया जा सकता है कि कितने लोगों को, लोगों ने जो है अभी यहाँ पर वोटिंग की है, ठीक है। तो यहाँ पर से याद रखिएगा, इसके लिए यहाँ पर वोटर टर्न आउट नाम का एक ऐप लॉन्च किया है चुनाव आयोग ने, ठीक है। तो वही मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर छठा है हमारा कि हाल ही में निम्न में से कौन सी भारतीय रिटेल कंपनी एक वर्ष में एक लाख करोड़ रुपए से अधिक की कमाई करने वाली पहली रिटेल कंपनी बन गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए वाला, यानी कि रिलायंस रिटेल एक वर्ष में एक लाख करोड़ रुपए से अधिक की कमाई करने वाली पहली भारतीय रिटेल कंपनी बन गई है। अभी 2018-2019 के लिए इस कंपनी ने जो अपनी कमाई बताई है वो बताई है एक लाख तीस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ रुपए। तो इतनी कमाई इसकी हुई है, यानी कि एक लाख करोड़ रुपए से अधिक की कमाई इस कंपनी ने की है। देश भर में रिलायंस स्टोर जो है वो दस हज़ार से भी अधिक हैं। तो आपने देखा होगा रिलायंस फुटवेयर, रिलायंस का ये, रिलायंस का वो, तो कई चीज़ें हैं इनकी, ठीक है। तो उसी के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। तो यहाँ पर जो टोटल इनकी जो कमाई हुई है वो एक लाख तीस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ रुपए हुई है दो हज़ार अठारह दो हज़ार उन्नीस में। क्वेश्चन नंबर सातवां है कि हाल ही में वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड में किस अणु का पता लगाया है? तो आपको बताना है कि कौन से अणु का पता लगाया गया है अभी हाल ही में। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ई वाला, यानी कि हीलियम हाइड्राइड आयन का पता लगाया है अभी हाल ही में वैज्ञानिकों की तरफ से। और वैज्ञानिकों का ये कहना है कि ये जो अणु है ये पहला ऐसा अणु है जो कि बिग बैंग के बाद जो है जो उत्पन्न हुए जो तत्व थे उनके संयोजन से बना था, ठीक है। तो आपको बताना चाहिए कि हीलियम हाइड्राइड आयन का जो है पता लगाया है वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड में, ठीक है। तो बस ये जब क्वेश्चन बन के आएगा तो ऐसे ही ये क्वेश्चन बन के आएगा, क्योंकि इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल से जानने की आपको ज़रूरत भी नहीं है। हालांकि आप पढ़ सकते हैं अगर आप पढ़ना चाहें। मैं कोशिश करूँगा इसके बारे में पीडीएफ में एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा लिखने की, अगर मैं लिख पाया तो, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठवां है कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार कितने राज्य तथा केंद्रशासित प्रदेश आपातकालीन हेल्पलाइन नंबर 112 से जुड़ चुके हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी वाला, यानी कि 20। अभी हाल ही में सरकार की तरफ से बताया गया है कि कुल 20 राज्य और केंद्रशासित प्रदेशों ने हेल्पलाइन नंबर 112 शुरू कर दी गई है, यानी कि 112 जितनी भी जो इमरजेंसी सेवाएं थीं, जैसे पुलिस की सेवा हो गई, आपकी एम्बुलेंस की हो गई, महिलाओं के लिए जो है हेल्पलाइन नंबर जारी की गई थी, उन सभी नंबरों को अब 112 से जोड़ दिया गया है, यानी कि 112 पे कॉल करके इन सभी सभी इमरजेंसी सेवाओं का लाभ आप ले सकते हैं। तो टोटल 20 राज्यों में इस योजना को कह सकते हैं या फिर इस नंबर को जो है लागू कर दिया गया है।
अट्ठाईस सॉरी बीस नवंबर 2018 को जो है इस योजना को पहला जो राज्य था जिसने इसको शुरू किया था वो हिमाचल प्रदेश था। तो 20 नवंबर 2018 को इसको हिमाचल प्रदेश में शुरू किया गया था। तो बस आपको इसी यहाँ से ध्यान होनी चाहिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है कि हाल ही में किस देश के खिलाड़ी कॉन डी लैंगे का 38 वर्ष की आयु में ब्रेन ट्यूमर के कारण निधन हो गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड के खिलाड़ी थे, 38 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया कॉन डी लैंगे का। तो इससे आपको पता होना चाहिए, ध्यान रखिएगा कि इनका जन्म दक्षिण अफ्रीका में हुआ था और इन्होंने स्कॉटलैंड के लिए इक्कीस अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले थे। काफ़ी नाम था इनका स्कॉटलैंड की टीम में। तो अभी जो है अड़तीस वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दसवां है हमारा कि हाल ही में निम्न में से किस देश में पहले हिंदू मंदिर का शिलान्यास किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी वाला है, यानी कि यूएई में। अभी हाल ही में संयुक्त अरब अमीरात में पहले हिंदू मंदिर का शिलान्यास किया गया है, ये ध्यान रखिएगा। 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब यूएई गए थे उस दरमियान जो है इस मंदिर की आधारशिला रखी गई थी और अब जो है इस मंदिर का शिलान्यास किया गया है, यानी कह सकते हैं काम शुरू होने की जो है एक तरीके से उद्घोषणा यहाँ पर की गई है। इस मंदिर का जो निर्माण है वो कार्य शुरू हो चुका है। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए यूएई की जो राजधानी है वो है अबू धाबी और मुद्रा है यहाँ की यूएई दिरहम। ठीक है, चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है कि हाल ही में निम्न में से किस राज्य में एक इंटरैक्टिव बर्ड पार्क लॉन्च किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में एक इंटरैक्टिव बर्ड पार्क का उद्घाटन अभी किया गया है हाल ही में। इसको आप स्वतंत्र पक्षी विहार भी कह सकते हैं, अपनी तरह का ये पहला पक्षी विहार है। यहाँ पर जितने भी जो रखे गए हैं बर्ड्स रखे गए हैं, जितने भी पक्षी रखे गए हैं, उनको आप देख सकते हैं। आ, किसी पिंजरे में नहीं बल्कि खुले में देख सकते हैं, उनको हाथ में पकड़ सकते हैं। उनके हर एक पक्षी के जो है पैर में एक टोकन चिपका हुआ है, एक जो है कागज़ चिपका हुआ है और उसमें जो है लिखा हुआ है कि कौन सी प्रजाति का है और कहाँ से आया है। तो मतलब आप खुद ही देख के जो है उसके बारे में पता लगा सकते हैं। 1.4 एकड़ में फैला हुआ यह पहला अपनी तरह का पहला वर्षावन थीम पार्क है। तो बस यहाँ से ध्यान रखिएगा, इस पार्क में 60 से अधिक प्रजातियों के 500 से अधिक विदेशी पक्षियों को रखा गया है। ठीक है, चलिए अब आपके लिए आज के प्रश्नों की बात करते हैं। इन प्रश्नों के उत्तर आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपके लिए है कि निम, हाल निम्न में से किसे हाल ही में आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश किसे बनाया गया है, ये आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। देन क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा कि हाल ही में बेंजामिन नेतन्याहू एक बार फिर से किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए हैं? ठीक है, बेंजामिन नेतन्याहू किस देश के प्रधानमंत्री हैं या फिर किस देश के प्रधानमंत्री थे, ये आपको बताना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र स्वतंत्रता को, सॉरी संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2010 से 2019 के बीच भारत की जनसंख्या किस वार्षिक दर से बढ़ी है? सो इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। साथ में बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।